हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Kite Crazy Zone में। तो दोस्तों आज मैं कुछ अपने छत के पेच लेके आ गया हूँ, जो मैंने Shirazuddin का जो Kala Sona था 8400 आर्टिकल के ऊपर जो लगा था, उस उस मांझे को यूज़ करके ये पेच लगाए थे। और इसके बाद कुछ पेच जो मैंने मैदान में अपने फ्रेंड्स को लड़ाते हुए रिकॉर्ड किए थे, दो पेच हैं एक्चुअली एक्सपेरिमेंट के लिए। अगर आपको अच्छे लगेंगे वो पेच तो मैं फिर वैसे पेचेस और भी लेके आता रहूँगा, क्योंकि मैदान का सीज़न स्टार्ट हो जाएगा अगस्त के बाद। तो अब ये वाले पेज दिखा देता हूँ जो मैंने छत से लड़ाए थे। आ, ये जो राइट साइड में पतंग उड़ रही है ये मेरी है और लेफ्ट साइड में अपोनेंट की है। मैं इनकी पोजीशन सब दिखा देता हूँ। मेरी देखिए येलो में है और मेरी पतंग नीचे से लड़ेगी और रेड वाली पतंग ऊपर से लड़ेगी। ये देखिए मैं नीचे को भर रहा हूँ उसके, मैं पेच बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, घुमा घुमा के नीचे ले गया और ये देखिए पूरा अंदर ले गया और और सीधे वापस वापस खींच लिया। इससे हुआ क्या, तेज़ी तेज़ी में मेरी जो डोर थी उसकी डोर से टच हो गई और स्पीड से डोर लगने की वजह से उसकी डोर कट गई। ये देखिए स्लो मोशन में कितनी तेज़ी से मैं बाहर लेके आया और उसको डोर टच करते ही उसकी पतंग कट गई। ये था पेज नंबर वन। अब दिखाता हूँ मैं आपको पेज नंबर टू। ये देखिए पोजीशन वही है, मेरी पतंग नीचे से लड़ेगी और वो आ गया। ये देखिए मैंने पत, मैंने अंदर पतंग डाल दी, बिना पेच बनाए मैंने पेच लगा दिया और देखिए मेरी पतंग कट गई। देखिए स्लो मोशन में मैं सीधे ले गया नीचे, कोई पोजीशन नहीं देखी, कुछ नहीं देखी, सीधे बस ऊपर खींच दी और उसकी पतंग थोड़ी मेरी रुख दिख, उसने थोड़ी सी रुख दिखा दी थी और उसकी पतंग टाइट भी थी, तो इसलिए मेरी मिस्टेक की वजह से मेरी पतंग खुद ही कट गई। अब दिखाते हैं पेज नंबर तीन। ये देखिए अब इसमें पतंग की पोजीशन देखिए, मेरी पतंग लड़ेगी ऊपर से और अपोनेंट की नीचे से। देखिए मैं चला चला चला, ये ओहो, यहाँ पे हुआ क्या, उस बंदे की डोर जो है ना मेरी डोर पे टच हो गई। जैसे मैं नीचे देखो पतंग ले गया ना, तो मेरा पतंग, मेरे मांझे का जो झोल था वो नीचे एकदम जैसे ही लटका, उस वक्त ढीला था और अपोनेंट की पतंग का मांझा टाइट था, उस पर टच होते ही मेरी पतंग कट गई। ये मेरे लिए बहुत सरप्राइज था, अचानक से टच होते ही कट गई थी। मैं भी शॉक्ड हो गया था कि ये क्या हो गया, बट मेरी गलती थी इसमें। रिकॉर्ड करने के बाद पता चलता है कि यार यहाँ गलती हुई थी। ये देखो नेक्स्ट पेज आ गया, चार नंबर का पेज। पोजीशंस दिखा देता हूँ पतंगों की क्या क्या। मेरी पतंग येलो में ऊपर से लड़ेगी और अपोनेंट की नीचे से लड़ेगी।
इसमें मैं उसके पतंग के ऊपर से ना बार बार अंदर बाहर अंदर बाहर करता रहूँगा ताकि वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाए कि पेच लगेगा कब। ये देखिए अंदर ले गया, बाहर ले गया, फिर अंदर ले गया, फिर बाहर ले गया। अब यहाँ पे मैं एकदम से पूरा अंदर भर के खींचा और वापस एकदम से उठा दिया। फिर यहाँ पे वैसे ही हो गया जैसे पहले था ना। ये देखिए मैं यहाँ से उसकी पतंग खड़ी थी, वो सोच रहा था कि मैं अंदर लाऊंगा या नहीं लाऊंगा, और मैंने एकदम से अंदर लिया, वो बंदा सोच ही नहीं पाया और मैंने दोबारा घुमा के उल्टा खींच लिया। तो जो मेरी स्पीड से मेरा मांझा उसके मांझे पे जो टच हुआ, उसकी पतंग उससे कट गई। ये बहुत अच्छा पेच लगता है अगर बना के जान के बना के लड़ाओ तो बहुत अच्छा लगता है ये वाला पेच। अब दिखाता हूँ पेच नंबर पाँच। ये देखिए ये पेच थोड़ा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा इसीलिए हो गया क्योंकि ये थोड़ा गलती से लगा है पेच। एक्चुअली ये वाला पेच जिसको खड़ी पतंग काटनी है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो मैं अभी सेट करता हूँ कैमरा। ये देखिए कैमरा सेट हो गया और मेरी पतंग नीचे से थी इसमें और लाल जो रेड में है वो अपोनेंट है, उसकी पतंग खड़ी थी। तो ये खड़ी पतंग को कैसे काटते हैं इसमें पता चलता है। खड़ी पतंग में उसकी पतंग के नीचे ले जाओ और सीधा, या तो सीधा मार दो या तो क्रॉस में खींच दो। देखो मैंने इसमें सीधे क्रॉस में खींच के उसकी पतंग को काट दिया। खड़ी पतंग का दो ही तरीके होते हैं, ऊपर से भी होता है और नीचे से भी होता है। तो ये नीचे का तरीका है कि नीचे जाओ और क्रॉस में खींच दो, बस ये कि प्लस साइन नहीं बनना चाहिए। ये देखिए छठा पेच, ये देखिए ये पेच कैसे लड़ता है। मेरी पतंग देखिए येलो में ऊपर से लग रहा है और अपोनेंट की नीचे से लगेगी। ये देखो ऊपर से मैं चल रहा हूँ। ये कई बार बंदा पतंग उठाता नहीं है, बिल्कुल नीचे रखता है, तो बिल्कुल इसकी छत पे घुसा के लड़ानी पड़ती है, तो बड़ी दिक्कत आती है। ये देखो ये ये देखो यहाँ पे पेच फंस जाएगा। ये देखो यहाँ पे अंदर लेके बाहर को ले गया तो यहाँ पे पेच फंस गया। अब यहाँ चल गई ढीलम ढील, उसकी पतंग भी चल रही है और मेरी पतंग भी चल रही है ढील में, और उसकी पतंग लटक गई है। और इसका डिसएडवांटेज उसको मिला, पतंग लटकती उसकी पतंग हल्की हो गई और मेरी पतंग हवा में थी और उसकी पतंग कट गई। ये देखो सातवां पेच आ गया। इस टाइम पे हवा बहुत अच्छी चल रही थी और मैं पतंग की पोजीशन दिखा देता हूँ।
ये जो ऊपर हवा में पतंग है वो मेरी है। ये देखो, ये येलो वाली पतंग मेरी है, इसको मैं ऊपर से लगाऊंगा और इस बंदे को मैं सीधा गद्दा मार के काट दूंगा। देखना, मैं इसके पतंग के ऊपर, जैसे मेरे को लगा इसकी पतंग थोड़ी ढीली हो रखी है, तो मैंने क्या किया, सीधी खींच दी भाई अंदर। उस बंदे को मौका ही नहीं मिला कुछ करने का। तो हुआ क्या, अगर ये बंदा इस टाइम पे एक थपकी दे देता तो मेरी पतंग बड़े आराम से कट जाती, बट उसको आइडिया ही नहीं लगा क्या हुआ और उसने कोई भी हरकत नहीं कर पाया और उसकी पतंग यहाँ पे कट गई। तो अब नेक्स्ट पेज दिखाता हूँ, आठ नंबर का पेज, उसी बंदे से दोबारा पेज लेफ्ट साइड से उड़ा रहा है वो, और मैं ऊपर हूँ। यस, ये देखो मेरी पतंग ऊपर से लड़ेगी, येलो में जो मेरी पतंग है और उसकी रेड है, रेड में। और देखो तेज़ हवा में क्या होता है, आप अगर ढील से पेच लगाना चाहते हो तो बहुत बढ़िया होता है। देखो ये देखो, मैंने उसके ऊपर से पतंग रखी, हल्का सा टच किया, चक्कर दिया और थोड़ी सी ढील दी और उसका काम वहीं पे तमाम हो गया। टच होते ही पतंग चली जाती है, चाहे वो प्लास्टिक थ्रेड हो चाहे कोई सा भी थ्रेड हो। अगर तेज़ हवा में आप ढील से पेच ज़्यादा लगाने की कोशिश करोगे तो आपको सक्सेस रेट ज़्यादा रहेगा आपका। तो अब दिखाता हूँ मैं आपको छत का लास्ट पेज, नौवां पेज। ये देखो मेरी पतंग है नीचे से लड़ेगी और अपोनेंट की पतंग ऊपर से लड़ेगी जो लाल में है। ये मैं चला चला, ये देखो यहाँ पे ये मैंने खींच दिया, खींच दिया, खींच दिया, खींच दिया, उसकी पतंग लटक गई। देखो यहाँ पे मैंने खींच दिया, उसकी पतंग बंदे की लटक गई थी, तो मैं हल्की हल्की थपकी देता देता खींचता गया और उसकी पतंग कट गई। तो यहाँ पे छत के पेच ख़त्म हो गए हैं और मैं आपको अब एक्सपेरिमेंट वाले जो मैदान के पेच थे वो दिखा देता हूँ। होप आपको अच्छे लगेंगे। ये देखिए पहला ये पेच, ये येलो वाली पतंग जो है नीचे से लड़ेगी और रेड वाली पतंग ऊपर से लड़ेगी। ये देखिए नीचे वाले ने ऊपर उठा दी और ऊपर वाले ने नीचे खींच मार दी और उसकी हवा में पतंग थी और अपोजिशन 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 वाले की बेहवा हो गई थी, थोड़ी सी पतंग हल्की पड़ गई थी, इसीलिए कट गई। ये देखो ये वाला पेच, अब ये पेच नंबर दो आ गया। इसमें जो येलो में है वो नीचे से लड़ेगी और रेड वाली ऊपर से लड़ेगी। <clears throat> देखो नीचे वाला क्या बंदा करेगा, ये अपनी पतंग पूरी नीचे ले गया ताकि ऊपर वाला गद्दा ही ना मार पाए, और इसने अब एकदम से उठा ली और ऊपर वाला यहाँ पे खींच पाने की कोशिश करने लगा, बट खींच लग नहीं पाई, खींच हल्की पड़ गई और नीचे वाले ने खींच के पतंग काट दी। तो ये अमित भाई थे हमारे और उस साइड से मोहित भाई थे जिनकी पतंग कट गई थी।
तो दोस्तों होप आपको ये पेज सारे अच्छे लगे होंगे और मैं कोशिश करूँगा कि ऐसे पेज लाता रहूँ। So thank you so much for watching this video.